Hello students, welcome to MKH। मैं रूबी सिंगाठिया और आज हम करने वाले हैं आपका चैप्टर नंबर फिफ्थ, जिसका नाम है the snake and the mirror. सचमुच में बहुत ही इंटरेस्टिंग सी और प्यारी सी स्टोरी है, जिसको देख करके आपको कभी-कभी हंसी भी आएगी और कभी-कभी आपको बहुत मज़ा भी आएगा और साथ ही साथ आप इस चीज़ के लिए भी उत्साहित होंगे कि आगे क्या होने वाला है, आगे क्या होने वाला है, यानी कि उत्सुक होंगे आप ये जानने के लिए कि अब इस स्टोरी में इसके बाद क्या होने वाला है। ठीक है, तो सचमुच में बहुत ही अच्छी सी स्टोरी है। तो स्टोरी पढ़ने से पहले उसने कहा है, before you read, do you like to look at yourself in the mirror? क्या आप दर्पण में, जिसको आप शीशा भी कहते हो, शीशे में देखना अपने आप को पसंद करते हो? तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, कौन अपने आप को शीशे में देखना पसंद नहीं करता? सबको अपनी शक्ल बहुत खूबसूरत लगती है ना, आपको भी लगती है। आप जो है सुबह सुबह जैसे ही नहाते हो उसके बाद मिरर के सामने खड़े होकर के अपने आप को निहारना बहुत ही मज़ेदार होता है ना। उसके बाद है, what do you think about at such times? जब आप मिरर में देख रहे होते हो, जब आप शीशे में देखते हो, तो सच में सोचो कि आप उस समय में क्या सोचते हो। आप सोचते हो कि मैं अपने आप को और खूबसूरत कैसे बनाऊं, मैं ऐसे बाल बना लूं तो ज़्यादा अच्छा दिखूंगा या ज़्यादा अच्छी दिखूंगी, ऐसी चीज़ें आप सोचते हो, है ना। तो उसके बाद क्या, आ, क्या कहा है उसने, have you ever seen a dog? क्या आपने कभी किसी कुत्ते को देखा है? अ कैट और a bird look into a mirror? क्या आपने किसी कुत्ते को, बिल्ली को या किसी पक्षी को दर्पण में ऐसे अपने आप को निहारते हुए देखा है कि वो अपने प्रतिबिंब को देख रहा हो? क्या आपने कभी ऐसा देखा है? What do you think it sees? आप क्या सोचते हैं कि वो देख करके जब वो शीशे को देखते होंगे तो वो क्या सोचते होंगे? यानी कि कोई कुत्ता अपने आप को शीशे में देख करके कैसा, मतलब क्या सोच रहा होगा कि आ, मैं कैसा दिखता हूँ या मुझे और कुछ क्या करना चाहिए, मुझे अपना जो है अपने आप को कैसे सुंदर दिखाना चाहिए। क्या कुत्ता भी ऐसे सोचता है क्या? ये चीज़ आपको समझ में आ गई, यानी कि ऐसे क्वेश्चंस जो है आपसे पूछे गए हैं। Now read this humorous story about a doctor, a snake and a mirror. चलिए अब जो है एक हास्यास्पद जो कहानी है किसके बारे में, डॉक्टर के बारे में, सांप के बारे में और एक दर्पण, मिरर, शीशा जिसको आप कहते हो उसके बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले, has a snake ever coiled itself round any part of your body? क्या कोई सांप कभी भी आपके शरीर के किसी हिस्से पर कुंडली मार के बैठा है, यानी कि लपेटा है उसने अपने आप को आपके किसी शरीर के अंग पर? तो आप कह देंगे हो सकता है कि आपने जो है किसी टाइम जो है स्नेक को देखा हो, या जो सपेरे होते हैं उनके पास जो सांप होता है, अक्सर देखा है कि वो गले में डाल करके सांप को और फोटोज़ खिंचवाते हैं, है ना। तो वैसा अगर आपने कोई एक्सपीरियंस लिया है तो जब एक्सपीरियंस लेते हैं तो क्या होता है, हमारी जो है लेग्स जो है वो कांप रही होती है, पूरी बॉडी कांप रही होती है और जब वो धीरे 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 अपनी कुंडली को टाइट करता है, यानी जो है अपने आप की जो बॉडी है उसको आपके किसी अंग पर टाइट करता है तो सचमुच में जान से निकल रही होती है ना। तो वैसा एक्सपीरियंस आपने अगर लिया होगा तो आप भी फील कर रहे होंगे, है ना। उसके बाद है अ फुल ब्लडेड कोबरा, और वो भी क्या कोई जो है प्रबल नाग था, यानी कि कोबरा, यानी कि क्या हो अगर कोई सांप जो है आपके किसी हिस्से, शरीर के हिस्से पर, हाथ पर, गले में, लात पर जो है वो कुंडली मार ले। कुंडली मार ले का मतलब है कि अपने आप को लपेट ले किसी हिस्से के ऊपर, ठीक है। और अगर वो भी एक काला कोबरा हो तब क्या होगा, ठीक है। तो डेफिनेटली डर को, डर तो आपको लगने ही वाला है। All of us fell silent. The question came from the homeopath. ये जो होम्योपैथी यानी कि ये जो क्वेश्चन है वो किसने किया? एक होम्योपैथी चिकित्सक ने किया था और हम सारे शांत हो गए। यानी कि एक होम्यो, ये जो सीन है चैप्टर में दिखाया गया है, क्या दिखाया गया है कि एक होम्योपैथी चिकित्सक है जो अपने, जो भी अपने पास बैठे हैं उनको कहानियाँ सुना रहे हैं, ठीक है। और कहानियाँ सुना रहे हैं तो जो सुन रहे हैं उनमें से कोई कह रहा है कि डॉक्टर ने ऐसा कहा और हम सारे के सारे चुप रह गए। The topic came up when we were discussing snakes. ये टॉपिक तब आया जब हम सांपों के बारे में जो है डिस्कस कर रहे थे, बातें कर रहे थे। We listened attentively. Attentively का मतलब होता है ध्यान से सुनना। हम सारे उसको ध्यान से सुन रहे थे। As the doctor continued with his tale, और डॉक्टर जो है वो अपनी कहानी जारी रखे हुए था। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो अब कहानी जारी हो रही है कि डॉक्टर ने क्या कहानी सुनाई, ठीक है। सो चलिए फिर पढ़ते हैं। It was a hot summer night, ये तेज गर्मी की रात थी। अबाउट टेन ओ क्लॉक, लगभग दस बजे हुए थे, गर्मी की रात थी, रात को दस बजे हुए थे। I had my meal at the restaurant and returned to my room. मैंने एक भोजनालय में अपना खाना खाया और अपने कमरे में वापस चला गया। यानी कि कौन बता रहा है? डॉक्टर अपनी कहानी सुना रहा है, ठीक है। कहानी शुरू हो चुकी है, आप चलिए। I heard a noise, actually इसको आप कहेंगे I heard a noise from above as I open the door. The sound was a familiar one. Familiar का मतलब होता है जान पहचान वाली, जानी पहचानी, ठीक है। तो जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला, जैसे ही जो है डॉक्टर कह रहा है, जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला मुझे जो है ऊपर से एक आवाज़ सुनाई दी। The sound was a familiar one, जो है आवाज़ जो थी वो जानी पहचानी थी। One could say that the rats and I shared the room. कोई ये बात भी कह सकता है कि मैं और एक चूहा जो है वो एक साथ रहते थे एक कमरे में।
I took out my box matches and lighted the kerosene lamp on the table. मैंने क्या किया कि एक टेबल पर जो केरोसिन लैंप जो पड़ा हुआ था उसको माचिस के द्वारा जलाया। तो यहाँ पे क्या कह रहा है डॉक्टर, कहते हैं कि जैसे ही मैं अपने रूम पर गया खाना खा के, तो जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला तो मुझे छत में से कुछ आवाज़ें सुनाई दे रही थी। तो डेफिनेटली वो जो आवाज़ें थी वो जानी पहचानी थी, यानी कि चूहों की आवाज़ें थी। चूहों की आवाज़ें इसलिए थी क्योंकि उस कमरे में चूहा भी जो है मेरे साथ ही रहता था। यानी कि सिंपल सी बात है कि मैं और चूहा कमरा साझा करते थे। कहने का मतलब कि उस कम, उसके कमरे में चूहा भी था, ठीक है, एक चूहा था या एक या दो जो भी थे। चलिए, उसने जो है बॉक्स पर रखी हुई जो है लैंप था उसको जला लिया। The house was not electrified, मकान में बिजली नहीं थी, उस मकान में बिजली नहीं थी। It was a small rented room, ये एक किराए का कमरा था। I had just set up medical practice. Medical practice का मतलब है कि मैंने अभी अभी अपना जो चिकित्सा का व्यवसाय है वो शुरू ही किया था। And my earning were meagre, यानी कि मेरी जो कमाई थी वो बहुत कम थी, मीगर या meagre. I had about sixty rupees in my suitcase, मेरे पास जो है साठ रुपये थे मेरे सूटकेस के अंदर। Along with some shirts and dhotis, कुछ शर्टें भी थी कुछ धोतीस थी। I also possessed one solitary black coat. Possess, possessed यानी कि मेरे पास था, मैं रखता था, क्या रखता था, वन सॉलिटरी यानी कि एकमात्र, ब्लैक कोट यानी कि काला कोट भी था मेरे पास एकमात्र, which I was then wearing, जिसे मैंने पहना हुआ था। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। I took off my black coat, मैंने अपना काला कोट उतारा, वाइट शर्ट, सफ़ेद शर्ट उतारी, and not so white vest यानी कि एक बनियान भी उतारी, वेस्ट का मतलब बनियान, बनियान भी उतारी, नॉट सो वाइट जो कि लगभग वाइट नहीं थी, ठीक है, एंड हंग दैम अप, उनको जो है टांग दिया, ठीक है, यानी कि मेरी बनियान जो थी वो पीली पड़ चुकी थी, वो वाइट नहीं रही थी, वैसे तो वो वाइट थी लेकिन अब वो वाइट नहीं रही थी, ठीक है। I open the two windows in my room, मैंने दरवाजे की दोनों खिड़कियां खोल दी। It was an outer room with one wall facing the open yard, मेरा जो कमरा था वो बाहर का कमरा था, यानी कि ऐसा कमरा जो आंगन से सटा हुआ हो, यानी आंगन में खुलता था कमरा, ठीक है। और उसने जो है खिड़कियां खोल दी। I had a tiled roof, मेरी जो छत जो थी वो टाइल वाली थी, यानी कि सीधी जो है सीधी रूफ नहीं थी, टाइल्स वाली थी। जैसे आपको साइड में एक पिक्चर भी दिखाई हुई है, देख सकते हो आप, यानी टाइल्ड रूफ यानी कि खपरेल वाली जो छत होती है, खपरेल वाली छत थी। विद लॉन्ग सपोर्टिंग गैबल्स, उसके साथ ही जो है तिकोनी दीवार जो होती है, तिकोनी जो छत होती है, वो उसको सहारा दिए हुए थी। That rested on the beam over the wall, और वो दीवार के ऊपर एक बीम थी, उस बीम के ऊपर खपरेल वाली जो है छत बनी हुई थी, जिसको जो तिकोनी, तिकोनी जो छत होती है, आप ये कह सकते हो तिकोनी जो दीवार होती है वो उसको सहारा दे रही थी, ठीक है। यानी कि आप पिक्चर देख रहे हो तो पिक्चर में आपको पता ही है कि खपरेल वाली छत कैसे होती है, ठीक है। चलिए, There was no ceiling, इसके भीतरी छत नहीं थी, मतलब अंदर की सीधी जो छत होती है वो नहीं थी, ठीक है। There was a regular traffic of rats to and fro the beam, यानी कि जो बीम थी, जो छत की बीम थी, आप कह सकते हो कि जो दीवार की बीम थी, यानी ऊपर छत की जो बीम थी, वहाँ पर चूहों का आना जाना लगा रहता था, ठीक है, यानी आवागमन लगा रहता था। I made my bed, मैंने जो है अपना बिस्तर लगाया, and pulled, pulled it close to the wall, और दीवार के निकट इसको खींच लिया, ठीक है। I lay down but I could not sleep, मैं लेटा लेकिन मैं सो नहीं सका। I got up, मैं उठ गया, and went out to the veranda for a little air, थोड़ी सी हवा खाने के लिए बरामदे में चला गया। But the wind god, wind god यानी कि जो हवा के देवता हैं, यानी कि मुझे लग रहा था कि वायु के देवता seemed to have taken time off, time off का मतलब छुट्टी ले चुके हैं, और सीम्ड यानी कि प्रतीत हुआ। और जैसे ही मैं बाहर गया हवा लेने के लिए तो ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे वायुदेव तो आज छुट्टी पर है, यानी कि हवा नहीं चल रही थी, ठीक है। I went back into the room, मैं वापस से कमरे में आ गया कि बाहर तो हवा चल नहीं रही है, and sat down on the chair, और कुर्सी पर बैठ गया। I open the box beneath, beneath का मतलब होता है जब किसी चीज़ के नीचे कोई चीज़ रखी होती है, ठीक है, उसके जस्ट नीचे लगी हुई नहीं, वैसे नीचे, ठीक है। Beneath the table and took out a book, उसका जो यानी कि जस्ट नीचे जो लगी हुई थी दराज टाइप से जो बक्सा लगा हुआ था उसको खोला और उसमें से बुक निकाली। और बुक कौन सी थी? The materia medica, materia medica नाम की जो बुक थी वो बाहर निकली। I opened it at the table, मैंने उस मेज पर रख के उस किताब को खोला। On which stood the lamp, जिसके ऊपर लैंप रखा हुआ था, यानी उस टेबल पर ही लैंप रखा हुआ था। एंड ए लार्ज मिरर, एक बड़ा सारा जो है मिरर दर्पण रखा हुआ था। A small comb lay beside the mirror, lay का मतलब लेटा, लेटा हुआ, लेकिन यहाँ पे है कि रखा हुआ था, पड़ा था, ठीक है। क्या पड़ा था? कॉम्ब, कॉम्ब यानी कि एक कंघा भी उसके साथ में ही पड़ा था। One feels tempted to look into a mirror when it is near one, यानी कि सिंपल सी बात है कि कोई भी किसी का भी दिल करेगा, कोई भी लालायित होगा मिरर की तरफ, दर्पण की तरफ देखने में जब भी वो उसके पास से गुजरता है। आपने भी देखा होगा कि जब भी आप अपने घर में दीवार में जो भी मिरर लगा होता है उसके पास से गुजरते हैं तो आप उसमें देखते हुए गुजरते हैं कि मैं कैसा दिख रहा हूँ, ऐसा ही तो होता है। तो वैसे ही, अ, डॉक्टर ने बताया कि कोई भी अगर शीशे के पास से गुजरता है तो उसका दिल करता है वो कि वो शीशे की तरफ देख ले। आई टुक ए लुक, और मैंने भी देख लिया, ठीक है। In those days I was a great admirer, admirer का मतलब प्रशंसक, एडमायर मतलब प्रशंसा करना, एडमायरर यानी कि प्रशंसक था, ऑफ ब्यूटी यानी कि मैं भी सुंदरता को पसंद करता था, मैं भी सुंदरता का प्रशंसक था। And I believed in making myself look handsome, और मैं अपने आप को सुंदर दिखाने वाला बनाना चाहता था, यानी कि मैं अपने आप को ऐसा चाहता था कि मैं भी सुंदर दिखूं, ठीक है, यानी सुंदर बनाने में विश्वास करता था अपने आप को, ठीक है।
I was unmarried, मैं अविवाहित था, मैं अविवाहित था तो मैं ये सोचता था कि मैं जो है हैंडसम दिखूं, मैं बहुत ज़्यादा सुंदर दिखना चाहिए। And I was a doctor, और मैं एक डॉक्टर भी था। I felt I had to make my presence felt, मुझे लगता है कि उस टाइम मुझे अपनी प्रेजेंस, अपनी उपस्थिति कमरे में महसूस करवा देनी चाहिए थी, जो भी मेरे आसपास चीज़ें घटित हो रही थी उनको, यानी कि मुझे थोड़ा बहुत शोर करना चाहिए था या मुझे किसी भी प्रकार का जो है आवाज़ें करनी चाहिए थी जिससे आसपास के पर्यावरण को पता चल जाए कि मैं कमरे के अंदर हूँ, ठीक है। वो क्यों, तो आपको वो आगे पता चलेगा, ठीक है। I picked up the comb, मैंने जो है कंघा उठाया, and ran it through my hair, और इसको अपने बालों में, अ, जो है घुमाया यानी चलाया। एंड एडजस्टेड द पार्टिंग, जो चीर होती है या जो लकीर होती है, ठीक है, अ, आपने देखा होगा कि जब भी कॉम्ब करते हैं आप तो चीर निकालते हैं, ठीक है, तो उस, अ, के अंदर जो है कंघा घुमाया, so that it look straight and neat, ताकि मैं जो चीर है उसको सीधी खींच सकूं, उसको साफ कर सकूं, ठीक है। Again I hear that sound from above, मुझे दोबारा से वही आवाज़ जो चूहों के आने जाने की आवाज़, जो जानी पहचानी सी आवाज़ थी, इधर से उधर भागने की, दौड़ने की चूहों के, वो वापस से आने लगी ऊपर से। I took a close look at my face in the mirror, मैंने जो है अपने चेहरे को मिरर के थोड़ा सा और पास ले जा करके अच्छे से देखा। I made an important decision, और मैंने एक बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय लिया। I would shave daily, कि मैं रोजाना दाढ़ी करूँगा। And grow a thin moustache, यानी कि मैं जो है पतली पतली मूंछ रखूँगा। To take, uh, sorry, to look more handsome, कि मैं जो है पतली पतली मूंछ रखूँगा ताकि मैं जो है थोड़ा सा सुंदर दिख सकूँ। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, यानी कि वो क्या कहता है कि मैं मस्टश, मस्टॉश का मतलब होता है मूंछ, ठीक है, मैं एक जो है पतली पतली मस्टश रखूँगा, पतली मूंछ रखूँगा, टू लुक मोर हैंडसम, ताकि मैं और अच्छा दिख सकूँ। I was after all a, uh, bachelor. Bachelor का मतलब होता है कंवारा होना, कुंवारा होना, जिसकी शादी नहीं हुई हो, ठीक है, अभी तक होने वाली है, हुई नहीं है। तो उसने कहा कि मैं जो है आफ्टर ऑल एक कुंवारा लड़का था, एंड ए डॉक्टर, और ऊपर से डॉक्टर, तो मुझे तो सिंपल सी बात है कि बहुत ही हैंडसम दिखाई देना चाहिए। I look into the mirror and smiled, मैंने शीशे में देखा और मुस्कुराया। It was an attractive smile, यह मुझे थोड़ी सी आकर्षक लगी, मुझे ऐसा लगा कि मैं अगर ये स्माइल करूँ तो ज़्यादा अच्छा दिखूंगा। I made another earth shaking decision, मैंने एक पृथ्वी हिला देने वाला डिसीजन लिया, पृथ्वी हिला देने वाला निर्णय लिया, यानी कि बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय लिया। I would always keep that attractive smile on my face, मैं अपने चेहरे पर हमेशा ये मुस्कुरा, अ, जो है मुस्कुराहट जो है उसको रखूँगा, मुस्कान जो है उसको हमेशा रखूँगा। टू लुक मोर हैंडसम, और ज़्यादा सुंदर दिखने के लिए। I was after all a bachelor, I was after all a bachelor, आखिरकार मैं कुंवारा था।
And a doctor too on top of it, और इससे भी बड़ी बात थी कि मैं एक डॉक्टर था। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। Again came that noise from above, वापिस से ऊपर से वो आवाज़ आई चूहों के इधर उधर भागने की। I got up, मैं खड़ा हुआ। Paced up, sorry paced up and down the room, और कमरे में जो है इधर उधर paced up, up and down का मतलब होता है चहलकदमी करना या टहलना जिसको आप कहते हैं, इधर से उधर कमरे में टहलते हैं ना जब नींद नहीं आती है। Then another lovely thought struck me, तो अचानक से एक और जो है बहुत ही अच्छा विचार जो है, बहुत ही सुंदर विचार मेरे दिमाग में आया। I would marry, मैं शादी करूँगा। I would get married, I would get married to a women doctor, और मेरी जो पत्नी होगी जिससे मेरी शादी होगी वो भी क्या होनी चाहिए, एक डॉक्टर ही होनी चाहिए, यानी मैं एक महिला चिकित्सक से शादी करूँगा। Who had plenty of money, जिसके पास बहुत सारा धन होना चाहिए, प्रचुर मात्रा में धन होना चाहिए। And a good medical practice, जिसका जो है चिकित्सक व्यवसाय बहुत अच्छा चलना चाहिए। देखिए डॉक्टर जो है खुद ऐसे मकान में रह रहा है जिसमें बिजली तक नहीं है, ठीक है, उसके पास थोड़े बहुत कपड़े हैं, एक ही काला कोट है, साठ रुपए हैं सूटकेस में, और वो देखिए किस तरह के सपने सजाता है। तो अक्सर ऐसे सपने जो है लोग सजाते हैं, ठीक है। तो वो कहते हैं कि मेरी जो पत्नी है वो भी एक डॉक्टर होनी चाहिए, और जो डॉक्टर है उसका व्यवसाय अच्छा चलना चाहिए। मैंने तो अपना व्यवसाय अभी अभी शुरू किया है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। She had to be fat, और वो थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए, ठीक है। ये कह रहा है कि मेरी जो पत्नी है वो थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए फॉर ए वैलिड रीजन, और इसका एक ठोस कारण भी है वो क्यों मोटी होनी चाहिए। If I made some silly mistake, silly का मतलब है मूर्खतापूर्ण, मिस्टेक यानी गलती, अगर मैं कोई मूर्खतापूर्ण गलती कर दूं, and needed to run away, और मुझे आवश्यकता हो कि मैं जो है भाग, अगर मुझे भागना पड़े, she should not be able, वो योग्य ना हो सके, to run after me and catch me, वो जो है मेरे, मेरा पीछा ना कर सके, मुझे पकड़ ना सके। यानी कि अगर मैं कोई गलती कर दूं तो मैं आगे आगे भाग लूं और वो मेरे को पकड़ ना सके, इसलिए वो केवल और केवल मोटी होनी चाहिए। देखिए किस तरह की बातें वो कर रहा है, सचमुच में बहुत ही हास्यास्पद बातें कर रहा है। With such thoughts in my mind, I resumed my seat in the chair in front of a table. Resume का मतलब होता है वापस से ग्रहण कर लेना या बैठ जाना, ठीक है। तो वो कहते हैं कि मैं वापस से जो है चेयर पर अपनी सीट पर बैठ गया इन विचारों के साथ। There were no more sound from above, और अब की बार ऊपर से कोई आवाज़ नहीं आई। Suddenly there came a dull thud as if a rubber tube had fallen to the सडनली यानी कि अचानक there come a dull thud यानी कि धम से गिरने की कोई चीज़ गिरने की आवाज़ आई। एज if ऐसा लगा जैसे कि a rubber tube had fallen to the ground ऐसे लगा कि कोई रबड़ की जो पाइप होती है, ठीक है, खराब पाइप, पुरानी पाइप, वो छत से नीचे गिर गई है, ठीक है। Surely nothing nothing to worry about तो चिंता करने की तो वैसे कोई बात नहीं थी कि क्या होता है, सिंपल पाइप ही तो गिरी है, ठीक है। इवन सो लेकिन फिर भी I thought I I would turn around and take a look फिर भी मुझे लगा कि मुझे एक बार मुड़ना चाहिए और देखना चाहिए कि क्या गिरा है, ठीक है। हल्की सी गिरने की आवाज़ आई थी। No sooner had I turned than यानी कि मैं मुड़ा ही था, यानी कि मुड़ मैं मुड़ा ही था, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था मुझे मुड़े हुए, यानी कि जैसे ही मैं मुड़ा देन ए फैट स्नेक एक मोटा सारा सांप ring wriggled over the back of the chair and landed on my shoulder यानी कि अचानक से एक सांप कुर्सी के पीछे से रेंगता हुआ मेरा जो शोल्डर है, मेरा जो कंधा है, उस पर चढ़ गया। The snake landing on me यानी कि जैसे ही मैं मुड़ा तो मेरे जो मेरा जो शोल्डर था, ठीक है, मेरा जो कंधा था उस पर सांप चढ़ गया। द स्नेक्स लैंडिंग सांप का ऊपर चढ़ना ऑन मी मेरे ऊपर and my turning were simultaneously simultaneously का मतलब होता है एक साथ, इधर से तो सांप चढ़ा और इधर से मैं मुड़ा, यानी कि मैं मुड़ा ही था कि इधर से मेरे कंधे पर मेरे ऊपर जो है सांप चढ़ गया। I did not jump मैं उछला नहीं। I did not tremble यानी कि मैं कांपा भी नहीं। I did not cry out मैं चिल्ला भी नहीं सका। There was no time to do any such things मेरे पास इतना टाइम ही नहीं था कि मैं ये सब कुछ कर सकूं। मैं मुड़ा और मुड़ते ही मेरे हाथ पर सांप चढ़ गया, और वो भी मोटा सांप, बहुत ही विशाल सांप, बहुत ही ताकतवर सांप। The snake slithering slithering slithered slithered का मतलब होता है फिसलना। The snake slithered along my shoulder and coiled around my left arm above the elbow. यानी कि एल्बो यानी कि बाजू जो है, बाजू से ऊपर जो मेरी लेफ्ट आर्म थी, लेफ्ट आर्म, उस पर जो है सांप ने क्या कर दिया, कुंडली मार ली। स्लीदर्ड का मतलब होता है फिसलना, फिसल करके मेरे जो कंधा था उसे फिसल करके सांप जो है वो कहाँ पर आ गया, मेरे जो है लेफ्ट आर्म पर आ गया। द हुड, हुड का मतलब होता है फन, जो सांप का जो फन होता है। The hood was spread out, उसका जो फन था वो फैला हुआ था। And its head was hardly three और four inches from my face, मेरे चेहरे से बड़ी ही मुश्किल से तीन या चार इंच दूरी पर वो सांप का फन था। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। I would not be correct to say merely that I sat there holding my breath, मात्र यह कहना सही होगा कि मैं वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सांस रोक करके बैठा था, यानी कि मैं अपना सांस रोक करके वहाँ पर बैठा हुआ था। I was turned to stone, मैं पत्थर बन चुका था। क्यों पत्थर बन चुका था? But my mind was very active, लेकिन मेरा दिमाग सक्रिय था। The door opened into darkness, जो दरवाज़ा खुला हुआ था वो अंधेरे में खुला हुआ था, यानी कि मेरे कमरे में जो है अंधेरा था। The room was surrounded by darkness, कमरे में अंधेरा था। In the light of the lamp, और मैं दीपक की रोशनी में, दीपक के प्रकाश में, I sat there like a stone image in the flesh, मैं जो है, मेरा जो हड्डियों का शरीर था वो पत्थर बना करके, पत्थर की मूर्ति बना करके मैं एक जगह बैठा हुआ था, यानी बिल्कुल स्थिर बैठा हुआ था। सांप को ऐसा लगना चाहिए कि वो पत्थर की मूर्ति पर कुंडली मारे बैठा है, उसे ये नहीं लगना चाहिए कि वो किसी इंसान के बाजू पर कुंडली मार करके बैठा है। इस तरह से मैं बैठा हुआ था। सिंपल सी बात है, क्यों बैठा हुआ था? क्योंकि अगर वो थोड़ी सी भी हलचल करेगा तो सांप उसे उस पर हमला कर देगा, उसको जो है डस लेगा। I felt then the great presence, तो मुझे जो है बहुत ही महान उपस्थिति महसूस हुई। किसकी उपस्थिति? Presence of creator of this world and this universe, इस सृष्टि के जो रचनाकार हैं, ये पूरे ब्रह्मांड को जो बनाने वाले हैं, उनकी एक प्रेजेंस फील हुई। मैंने अपने आप को बिल्कुल स्थिर कर दिया, सांस भी रोक लिया, तो अब मुझे किसी की उपस्थिति महसूस हुई। गॉड वॉज there, वहाँ पर भगवान थे, यानी कि मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि भगवान है यहाँ पर मेरे पास। Suppose I said something and he did not like it, और मुझे ऐसा लग रहा था कि जब मैं अपने आप को शीशे में देख करके ये बातें कर रहा था तो उन बातों में से कोई एक बात थी जो भगवान को पसंद नहीं आई। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। I tried in my imagination, मैंने जो है अपनी कल्पना शक्ति में ये प्रयास किया, to write in bright letters outside my little heart the word O God. मैंने अपने दिल के अंदर जो है, यानी कि जब हम सोच रहे होते हैं कल्पना शक्ति में दिल के अंदर ऐसे सुनहरी अक्षरों में लिखने का प्रयास किया, हे भगवान, यानी कि वो जो है उसे कुछ भी महसूस नहीं हो रहा है, सांप कुंडली मार के बैठा है, वो हिल नहीं सकता, और जब ऐसी स्थिति है तो उसे लग रहा है कि भगवान मेरे आसपास है। तो सिंपल सी बात है, ऐसी स्थिति में व्यक्ति को भगवान याद आ ही जाता है, है ना। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। There was some pain in my left arm, मेरा जो आर्म था, बाहिना जो, सॉरी दाहिनी जो मेरी बाजू थी उसमें दर्द हो रहा था। It was as if a thick leaden rod, ये ऐसा था जैसे कि कोई ठोस, ठोस जो है थिक लेडन रोड यानी लीडन यानी कि लेड, लेड यानी कि एक धातु होती है, तो लेड की बनी एक छड़ ठोस थी जो, ठीक है, और मोटी थी। No a rod made of molten fire, नहीं लेड की नहीं, धातु की नहीं, बल्कि पिघली हुई आग की छड़। वॉज स्लोली, धीरे धीरे, बट पावरफुली, लेकिन बहुत ही बलपूर्वक, क्रशिंग माई आर्म, मेरा जो हाथ है, मेरी जो बाजू है, उसको क्रश कर रही थी, यानी कि उसको कुचल रही थी। यानी कि जब सांप अपनी कुंडली को टाइट कर रहा था तो उसे ऐसा लग रहा था, पहले तो उसे लगा कि जैसे धातु की कोई रोड जो है, कोई छड़ जो है उसकी बाजू को कुचल रही है बहुत ही गंदे तरीके से, लेकिन फिर उसे लगा कि सिर्फ धातु नहीं बल्कि कोई गर्म आग की छड़ है जो उसे जो है यहाँ से, यानी कि पिघली हुई आग की छड़ है जो उसके हाथ को कुचल रही है, यानी कि सांप जो है इतने टाइट जो है उसने कुंडली उसके हाथों पर मार रखी थी। The arm was beginning to be drained of all strength. What could I do? What could I do? मतलब मैं क्या कर सकता था? The arm was beginning to be drained of all strength. उस बाजू की सारी की सारी ताकत, ड्रेन्ड यानी बहना, लेकिन यहाँ पे चूसना, ठीक है, यहाँ पे किस मीनिंग में यूज हुई है चूसना, कि ऐसे लग रहा था जैसे वो छड़ जो है मेरी बाजू की सारी ताकत चूस रही है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई? तो सिंपल सी बात है कि ऐसा जो है आप फील कर सकते हैं अगर आपने ऐसा कोई जो है सपेरा जो होते हैं जिनके पास जो हार्मलेस स्नेक होते हैं जो नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, ठीक है, तो ऐसे सांप अगर आप कभी देखोगे अपने किसी अंग पर जब वो कुंडली मार लेता है तो आपको भी ऐसा फील होगा और डेफिनेटली आप भी ऐसा महसूस करेंगे। और मुझे जो है ऐसा एक बार एक्सपीरियंस लेने का मौका भी मिला तो सचमुच में ऐसी हालत हो ही जाती है, ठीक है। At my slightest movement the snake would strike me. Slightest का मतलब हल्की सी, अगर मैं हल्की सी मूवमेंट यानी कि हल्की सी हलचल भी करूँगा तो ये जो सांप है मुझ पर हमला कर देगा। स्ट्राइक मी यानी मुझ पर हमला कर देगा। डेथ लर्क्ड, लर्क्ड का मतलब होता है छुपे हुए या छुपे हुए रहना या थोड़ी सी ही दूरी पर थी। Death lurked four inches away, जो मेरी मौत थी मेरे से केवल चार इंच दूर थी। ये चीज़ आपको समझ में आ गया। सपोज it struck, मान लो कि अगर वो मुझ पर हमला कर देता है, मान लो कि वो मुझे डस देता है। What was the medicine I had to take, मैं क्या दवाई लेता, यानी कि हालांकि वो डॉक्टर है, वो सोच रहा है कि अगर ये सांप मान लीजिए कि मुझे डस देता तो मैं क्या दवाई लूँगा, कौन सी मेडिसिन है जो मुझे लेनी पड़ेगी। I had to take. There were no medicine in the room, कमरे में कोई भी दवाई नहीं थी। I was but a poor foolish and stupid doctor, मैं तो एक तुच्छ फुलिश यानी कि मूर्ख, पुअर यानी कि जो है तुच्छ या बेकार जो है, वो अपने आप को फील करे कि देखो मैं डॉक्टर हूँ और मेरे घर में दवाई नहीं है, तो वो सोच रहा है कि मैं एक तुच्छ, फुलिश यानी कि मूर्ख, स्टूपिड यानी कि बुद्धिहीन डॉक्टर हूँ, मैं जो है एक तुच्छ, मूर्ख और बुद्धिहीन डॉक्टर हूँ। I forget, I forgot my danger and smiled feebly at myself, यानी कि मैं जो है अपनी आप की हँसी उड़ाते हुए अपनी आप की बेइज्जती में हंसा और सारे डर को भूल गया। It seemed as if God appreciated that. Appreciated का मतलब है कि यहाँ पर इसका मतलब है कि ऐसा लग रहा था कि भगवान ने जो है मेरी चिंता समझ ली हो कि इसके पास दवाई है, दवाई नहीं है तो सांप इसको नहीं डसाना है, भगवान ने शायद ये बात समझ ली हो। The snake turned its head, सांप ने जो अपना सर जो है वो दूसरी तरफ घुमाया। I looked, sorry, it looked into the mirror and saw its reflection. अब सांप ने अपने आप को दर्पण में देखा, अपने आप को शीशे में देखा, अपने आप का प्रतिबिंब शीशे के अंदर देखा। I do not claim, मैं इस चीज़ का दावा तो नहीं करता, that it was the first snake that had ever looked into a mirror, कि ये दुनिया का पहला सांप है जिसने अपने आप को मिरर में, दर्पण में देखा होगा। बट it was certain, लेकिन ये निश्चित था। सर्टेन का मतलब निश्चित, सर्टेन का मतलब कुछ भी होता है, लेकिन यहाँ पे वर्ड है निश्चित, ठीक है। तो ये तो जरूर निश्चित था that the snake was looking into the mirror, ये निश्चित था कि वो स्नेक जो है वो दर्पण में देख रहा था, मिरर में देख रहा था। Was it admiring its own beauty, क्या वो अपनी सुंदरता के बारे में प्रशंसा कर रहा था कि मैं कितना सुंदर दिखता हूँ, मैं कितना स्मार्ट दिखता हूँ? क्या सांप भी ऐसे सोच रहा था? Was it trying to make an important decision, क्या वो भी मेरी तरह, जैसे मैंने, अ, डिसीजन लिया था डॉक्टर ने कि वो मूछें रखेगा, स्माइल करेगा, क्या सांप भी ऐसे डिसीजन ले रहा है, सांप भी ऐसे निर्णय ले रहा है क्या? अबाउट ग्रोइंग ए मॉस्टेच, यानी कि वो भी ऐसा कुछ कर रहा है कि वो भी हल्की हल्की मूछें रखेगा। और यूजिंग आई शेडो, या फिर आँखों पर, आई शेडो का मतलब होता है कि आँखों का जो श-, यानी कि आँखों पर जो सौंदर्य, अ, वर्धक जो पदार्थ होता है, यानी जो खूबसूरती बढ़ाता है, जो, अ, मटेरियल लगाया जाता है, है ना, जब भी, अ, जो है मेकअप इत्यादि किया जाता है, जब मेकअप किया जाता है तो जो पदार्थ लगाया जाता है, तो वो कहता है कि, अ, या फिर ये शायद ऐसा सोच रहा हो कि वो आँखों के नीचे वो सौंदर्य बढ़ाने वाला पदार्थ लगाएगा, एंड मस्कारा, या फिर मस्कारा लगाएगा, और wearing a vermilion spot on its forehead, या अपने माथे पर वर्मिलियन स्पॉट यानी कि सिंदूर की बिंदी लगाएगा। यानी कि वो सोच रहा है या तो ये मूंछ के बारे में सोच रहा होगा या बिंदी लगाने के बारे में सोच रहा होगा, ठीक है। I did not know anything for certain, मैं निश्चित तौर पर तो कुछ नहीं जानता था।
What sex was this snake, कि इस स्नेक का लिंग क्या है। What is male और फीमेल, मेल यानी कि ये जो है पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग, सांप कौन सा है ये, ठीक है, ये चीज, ये चीज आपको समझ में आ गई, यानी नाग है या नागिन है, ठीक है। I will never know what the snake unwound itself from my arm and slowly slithered into my lap. मैं ये कभी भी जान भी नहीं पाऊंगा, मैंने ऐसे सोचा कि मैं ये कभी भी जान भी नहीं पाऊंगा। क्यों? क्योंकि जो सांप था उसने अपनी जो कुंडली है वो खोल ली मेरे बाजू से, from my arm and slowly slithered into my lap, और मेरी गोद में आकर के गिर गया। तो अब मुझे लग रहा था कि अब मैं बचने वाला हूँ नहीं और शायद मैं इस बात का पता कभी भी नहीं च-, जो है चला पाऊँगा। From there it crept on to the table, और वहाँ से वो रेंगता हुआ मेज पर चला गया। And moved towards the mirror, और शीशे की तरफ चला गया। परहेप्स यानी कि शायद, it wanted to enjoy its reflection at closer quarter, शायद ऐसा लगा कि जैसे मैं भी शीशे के पास गया था अपने आप को और नज़दीक से देखने, तो मुझे ऐसे लगा कि शायद वो अपने आप को और नज़दीक से देखने के लिए उस मिरर के ज़्यादा पास गया है। I was no mere image cut in granite, अब मैं ग्रेनाइट के एक मूर्ति मात्र नहीं था, यानी कि अब मैं सांस रोक करके जो है बैठा हुआ जब मूर्ति बना हुआ था, अब मैं मूर्ति नहीं था। I was suddenly a man of flesh and blood, मैं अचानक से एक हार्ड मांस वाला व्यक्ति बन चुका था। स्टिल होल्डिंग माई ब्रेथ, मैंने अभी भी अपना जो सांस है वो रोक रखा था। I got up, I got up from the chair, I quietly went out through the door into the veranda. मैं जो है शांति से चेयर से उठा और बरामदे की तरफ, अ, जो है गया। From there I leapt into the yard, वहाँ से मैं आंगन में कूदा। Ran for all I was worth, और पूरी सामर्थ्य से दौड़ा, जितना तेज मैं दौड़ सकता था उतनी तेज मैं वहाँ से दौड़ा। फ्यू, इस तरह से जो है वो हवा जो है बाहर फेंकता है। Each of us heaved a sigh of relief, हम सभी ने जो है राहत की सांस ली कि शुक्र है डॉक्टर साहब बच तो गए। समबडी आस्क्ड, किसी और ने पूछा, doctor is your wife very fat, doctor साहब क्या आपकी पत्नी बहुत मोटी है? No the doctor said, doctor ने कहा नहीं। गॉड विल्ड अदरवाइज, भगवान की कुछ और इच्छा थी। माई लाइफ कंपेनियन, यानी कि जो मेरी जीवन संगिनी है, जो मेरी जीवन साथी है, जो मेरी पत्नी है, is a thin reedy person, वो एक दुबली पतली महिला है या दुबली पतली इंसान है। With the gift of a sprinter, sprinter का मतलब होता है तेज धावक के जैसा दौड़ने वाला। तो वो कहते हैं कि, अ, वो कहते हैं कि उनके पास जो है तेज धावक की तरह दौड़ने वाला गुण भी है, यानी कि वो दौड़ती बहुत तेज है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। समन एल्स आस्क्ड, और किसी ने एक और क्वेश्चन पूछ लिया, doctor when you ran did the snake follow you, कि जब आप अपने कमरे को छोड़ करके भागे तो क्या सांप आपके पीछे आया था?
यानी कि सांप भी आपके पीछे पीछे भागा था क्या? द डॉक्टर रिप्लाइड, डॉक्टर ने तब जवाब दिया, आई रैन एंड रैन, मैं भागता ही रहा, मैंने पीछे देखा ही नहीं, आई मैं जो है भागता रहा, till I reached a friend's house, जब तक मैं अपने एक दोस्त के घर नहीं पहुँचा। Immediately I smeared oil all over myself and take a bath, तब मैं वहाँ पर जा कर के नहाया, अपने शरीर पर जो है तेल लगाया, क्योंकि मेरी जो बाजू थी वो बहुत जो है यानी कि सांप के द्वारा जो है कुचल दी गई थी, यानी कि थोड़ा दबाया गया था तो पेन हो रहा था, तो जिसकी वजह से मैंने वहाँ पर नहाया और अपनी पूरी बॉडी पर ऑयल वगैरह लगाया ताकि कहीं भी कोई नुकसान ना हो। I change into fresh clothes, मैंने जो है नए कपड़े पहन लिए। The next morning at about eight thirty, अगली सुबह लगभग साढ़े आठ, I took my friend and one और टू अदर, others to my room, मैं जो है एक मेरे दोस्त को और एक दो और लोगों को जो है लेके गया उस कमरे में जहाँ पर मैं रहता था। To move my things from there, कि मैं अपना सामान जो है वहाँ से हटा करके और कहीं जाना चाहता था। बट वी फाउंड वो, but we found we had little to carry, लेकिन वहाँ पर जाने, जाने के बाद पता चला कि हमारे पास तो बहुत कम सामान बचा है ले जाने के लिए। Some thief had removed most of my things, किसी चोर ने मेरा सब कुछ चुरा लिया था, यानी कि लगभग सारा सामान चुरा, चुरा लिया था। The room had been cleaned out, कमरा पूरा साफ कर दिया था। बट नॉट रियली, लेकिन वास्तव में पूरा नहीं किया था, पूरा कमरा साफ नहीं किया था। The thief had left behind one thing, चोर ने एक चीज पीछे छोड़ दी थी एज ए फाइनल इंसल्ट, मेरा अंतिम रूप से अपमान करने के लिए, मेरी बेइज्जती करने के लिए चोर सब कुछ ले गया, लेकिन एक चीज उसने अभी भी वहीं छोड़ दी। What was that I asked, मैंने पूछा कि डॉक्टर, आई आस्क्ड यानी कि मैंने पूछा कि डॉक्टर वो क्या चीज़ थी जो चोर लेके नहीं गया। The doctor said my vest, मेरी बनियान, <laughs> यानी कि चोर जो है वो मेरी बनियान नहीं लेकर गया। द डर्टी वन, जो कि बहुत गंदी थी। The fellow had such a sense of cleanliness, यानी कि उसको जो है स्वच्छता का बोध था, वो भी सफाई पसंद व्यक्ति था। The rascal could have taken it, वो बदमाश अगर इसे लेकर के जाता and use it after washing it with soap and water, तो वो इसे यूज कर सकता था। इसे साबुन और पानी से अगर वो धोता ले जा करके तो इसे भी यूज़ कर सकता था। तो फिर वो लेके नहीं क्यों, यानी कि लेके क्यों नहीं गया? इसका मतलब वो मेरा अपमान करना चाहता था कि एक जो मैली बनियान थी उसको छोड़ करके गया। Did you seen the snake the next day doctor? अब डॉक्टर से पूछा गया कि क्या आपने अगले दिन जो है किसी स्नेक को देखा? The doctor laughed, I have never seen it since, मैंने उसके बाद उसको कभी नहीं देखा। डॉक्टर कहता है कि मैंने उस सांप को उस दिन के बाद कभी नहीं देखा।
It was a snake, वो वास्तव में एक ऐसा सांप था which was taken with its own beauty, यानी कि जो अपनी ही सुंदरता से मोहित हो गया था। यानी कि वो एक ऐसा सांप था जो अपनी ही सुंदरता से बहुत ही अपनी अपनी ही ब्यूटी पर मोहित हो गया था। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, सब कुछ भूल गया था, अपने को ही देख रहा था मिरर में, ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो ये थी कहानी हमारी, बहुत ही इंटरेस्टिंग सी और बहुत ही मज़ेदार सी कहानी थी, डेफिनेटली आपको मज़ा आया होगा। अब चलते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। सो थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स वाले क्वेश्चन हमने करने हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है the sound was a familiar one, यानी कि जो आवाज़ थी वो परिचित थी, जानी पहचानी थी। What sound did, uh, did the doctor hear? Doctor को कौन सी आवाज़ सुनाई दे रही थी? What did he think it was? Doctor ने क्या सोचा कि वो किसकी आवाज़ थी? तो सिंपल सी बात है, डॉक्टर ने सोचा कि चूहा रहता था मेरे कमरे में, शायद वो चूहे की आवाज़ है। How many times did he hear it? उसने कितनी बार उस आवाज़ को सुना? Find the places in the text, यानी कि आप जो है पीछे के चैप्टर में जा कर के ढूंढिए कि कितनी बार। When and why did the sound stop, वो जो ऊपर आवाज़ आ रही थी वो कब और क्यों बंद हो गई? तो सिंपल सी बात है, वो सांप की आवाज़ थी, सांप जब नीचे गिर गया तब वो ऊपर वाली आवाज़ खत्म हो गई। ठीक है, सो आप कह देंगे the doctor hear the familiar sound of rats, जो डॉक्टर है उसको वो आवाज़ जो थी वो चूहों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। He heard a noise from above, उसको ऊपर छत से आवाज़ आ रही थी, बीम से आवाज़ आ रही थी। When he open the door, जब उसने दरवाज़ा खोला, when he open the door, he thought that the sound was made by the rats in the tiled roof. जो खपरेल की जो छत है उसके ऊपर उसने सोचा कि शायद चूहों की आवाज़ आ रही है। He heard the sound four times, उसको चार बार वो आवाज़ सुनाई दी थी। Three times from above and one dull thud sound, उसको तीन बार छत से आवाज़ आई थी और एक बार नीचे धम से गिरने की आवाज़ आई थी। When the doctor sat in, uh, when the doctor sat in the chair, जब वो कुर्सी पर बैठा था, the sound from above stopped, तब ऊपर से आवाज़ आनी बंद हो गई थी। Because the snake was about to jump on the ground at that time, क्योंकि उस टाइम जो सांप था वो ज़मीन पर गिरने वाला था, ज़मीन पर उछलने वाला था, इसलिए जो ऊपर की आवाज़ थी वो बंद हो चुकी थी। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। Now the next question is what two important and earth shaking decisions that the doctor take while he was looking into the mirror? यानी कि डॉक्टर साहब के वो दो जो निर्णय, जो डिसीजन थे वो कौन से थे जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट थे और अर्थ शेकिंग यानी कि धरती हिलाने वाले थे, यानी कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थे। तो आप कह देंगे the doctor took two important decisions while he was looking into the mirror. उसने दो महत्वपूर्ण निर्णय लिए। कौन कौन से महत्वपूर्ण निर्णय? पहला जो था ही वुड शेव डेली, कि वो डेली जो है रोजाना जो है दाढ़ी बनाएगा।
Daily and grow a thin moustache to look more handsome, यानी कि वो जो है एक पतली दाढ़ी रखेगा, सॉरी एक पतली मूछ रखेगा ताकि वो और ज़्यादा हैंडसम दिख सके। He would always keep an attractive smile on his face to look more handsome. वो जो है अपने चेहरे पर एक अच्छी सी मुस्कान रखेगा ताकि वो और ज़्यादा सुंदर दिख सके। उसके बाद है third question and, and the last question of the chapter is I looked into the mirror and smiled. मैंने जो है शीशे की तरफ देखा और स्माइल किया। सेज द डॉक्टर, डॉक्टर कहता है। A little later he says I forget my danger and smiled feebly at myself. यानी कि मैंने जो है उसके बाद ही एक लाइन वो दोबारा से कहता है कि मैं अपना सारा का सारा डर भूल गया और जो है अपने आप को मिरर में जब देखा तो वो कहता है कि हल्के से मुस्कुराया, अपनी मजाक उड़ाते हुए वो मुस्कुराया था। What is the doctor's opinion about himself when he first smiles and he smiles again. पहली बार मुस्कुराने और दूसरी बार मुस्कुराने में क्या अंतर था, यानी कि वो जो है उसका अपने बारे में क्या विचार था, अपने बारे में क्या राय थी, ठीक है। In what way do you do his thoughts change in between and why. इस बीच में उसके कौन से विचार किस टाइप से चेंज हो गए। तो सिंपल सी बात है कि जब वो पहली बार मुस्कुराया था तो सिंपल सी बात है कि उसको वो जो है अपने आप को काफ़ी मुस्कुराहट जो है खूबसूरत महसूस कर रहा था कि अगर मैं मुस्कुराता हूँ तो मैं अच्छा दिखता हूँ, मैं कुंवारा हूँ और आफ्टर ऑल एक डॉक्टर हूँ, ठीक है। यानी कि वो अपने आप को स्मार्ट कह रहा था। और जैसे ही वो दोबारा स्माइल किया तो दोबारा उसने स्माइल करते वक्त क्या बोला था, दोबारा स्माइल करते हुए वो जो उसने महसूस किया कि वो एक पुअर, फुलिश और स्टूपिड डॉक्टर है। तो आप यही लिख देंगे, When the doctor first looks into the mirror, he smiles as he think he is an attractive bachelor doctor. उसने ये सोचा कि वो एक कुंवारा और डॉक्टर है, ठीक है। The next time he smiles at himself, दोबारा उसने जब जो है अपने आप को देखा तब वो स्माइल किया, बिकॉज ही फील्स, तब उसने सोचा ही इज़ अ पुअर, यानी कि वो एक बेचारा बेकार, ठीक है, फुलिश यानी कि मूर्ख, एंड स्टूपिड, फुलिश यानी कि मूर्ख, स्टूपिड यानी कि बुद्धू डॉक्टर है, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। और पुअर को आप गरीब भी कह सकते हो क्योंकि वो गरीब भी था, ठीक है। His vanity change into humility, उसकी जो घमंड था वो किस में चेंज हो गया था, ह्यूमिलिटी यानी कि आत्मग्लानि में उसको गलती महसूस हो रही थी, यानी कि अपने आप पर तरस आ रहा था, आत्मग्लानि, ठीक है।
His thoughts got change because of snake. उसका जो, उसके जो विचार थे वो सांप की वजह से चेंज हो गए थे। He was quite near to death, क्योंकि वो मरने ही वाला था और जब इंसान मरने वाला है तो ये जो भौतिकवादी विचारधारा है वो ख़त्म हो जाती है, है ना। सिर्फ जो रियलिटी होती है वही रहती है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। सपनों की दुनिया ख़त्म हो जाती है जब मौत हमारे सामने होती है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो चैप्टर हुआ हमारा कंप्लीट, क्वेश्चन आंसर्स भी हमने कर लिए हैं। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर के साथ। तब तक के लिए all the best for your self studies.